दोस्तों, आज हम देखेंगे German Shepherd डॉग में बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम ear standing ना होने की प्रॉब्लम जो होती है, कान खड़े ना होने की प्रॉब्लम, जिससे उसके लुक्स में हम देखते हैं कि ख़राबी होती है और उसका लुक्स ख़राब होने की वजह से ब्रीड क्वालिटी ख़राब हो जाती है। आज मैं आपको बताऊंगा टेपिंग का वो मेथड जिसके थ्रू हम इस German Shepherd का जो एक कान गिरा हुआ था उसे हम खड़ा करेंगे। सबसे पहले आप जो आइसक्रीम स्टिक आती है, जो हम आइसक्रीम खाते हैं, वो स्टिक लेकर के आपको सबसे पहले क्या करना है, उसके ईयर का साइज़ लेना है। जैसे कि इसका केवल एक ईयर का टिप गिरा हुआ था तो हमने उतना साइज़ लिया है जितना कि इसके ईयर के टिप तक हम उसकी टेपिंग कर सकें। जैसे ही आप साइज़ लेंगे, प्रॉपर आप साइज़ लेंगे, तो आपको क्या करना है, उसे कैंची से कट कर लेना है, सीज़र से कट कर लेना है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर अच्छे से। तो अब देखिए आप कैंची से इसको कट कर लीजिए। कट करने के बाद में दोस्तों डायनाप्लास्ट की ये जो पूरी टेप है वो आती है, ये आपको किसी भी मेडिकल शॉप पे मिल जाएगी। डायनाप्लास्ट की खास बात है कि इसमें जो स्टिकनेस होती है काफ़ी अच्छी होती है, ये अच्छे से चिपक जाती है किसी भी बॉडी पार्ट में। तो ये देखिए हम क्या कर रहे हैं, ध्यान से इस स्टेप को देखिएगा। सबसे पहले हमने इस स्टिक को जो साइज़ हमने लिया था उसको हमने इस डायनाप्लास्ट में चिपकाया और उसको उसके साइज़ के अकॉर्डिंग एक्स्ट्रा जो डायनाप्लास्ट है उसको काट करके अलग कर दिया। फिर देखिए जो हमने दूसरा हिस्सा काट रखा था उसको हम कैसे चिपकाएंगे, इसके ठीक उल्टे डायरेक्शन में चिपकाएंगे, जिससे जो पॉलीथिन वाला पार्ट है वो ऊपर रहेगा। मतलब जब हम इसका जो कवर हटाएंगे तो ये डॉग के कान में अच्छे से चिपक जाएगा। ये देखिए अब हम कैसे कर रहे हैं इसको, इस स्टेप को ध्यान से देखिएगा। ऊपर जो है हमने स्टिकी पार्ट रखा है जो कि अच्छे से उसके कान में चिपक जाए। अब हमने यहाँ पर एक बेस बना लिया, एक फ्रेम बना लिया है। ये देखिए हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हमने उसकी लेयर हटाई है और लेयर हटाने के बाद ये कान आप देख सकते हैं German Shepherd का एक टिप से गिरा हुआ है। लेयर हटाने के बाद में हम डॉग को अच्छे से रिस्ट्रेन करेंगे, पकड़ेंगे उसको ताकि ये हिले नहीं। और जैसे बड़ा ही नॉटी डॉग है, बहुत सारे डॉग ऐसे आपको मिल जाएंगे अलग-अलग बिहेवियर के। तो अब देखिए हमने क्या किया, हमने कैमरा को थोड़ा सा रोल करके सीधा किया है। अब हम इसके पूरे कान के कैनाल पे नहीं ले जा रहे हैं, उतना उतना जितना कि उसके टिप तक है। टिप तक ले जा करके हमने इसको अच्छे से चिपका दिया। ये देखिए चिपक चुका है अच्छे से, और चिपकने के बाद ये एकदम से हटेगा नहीं, अच्छे से रहेगा अगर डॉग ज़्यादा एफर्ट करके ना हटाए उसे तो। फिर हम क्या करते हैं, फिर से डायनाप्लास्ट का एक हिस्सा काटते हैं और उसके ईयर को सपोर्ट देने के लिए जो हमने फ्रेम लगाया है, जो हमने टेपिंग लगाई है, उसको सपोर्ट करने के लिए उतना हिस्सा काट करके उसके ईयर के अराउंड रैप कर देंगे, उसको चिपका देंगे। चिपकाने के दौरान ध्यान ये रखना है दोस्तों कि हमें उसे इतना टाइटली, ईयर को इतना टाइटली क्लोज नहीं करना है कि उसमें जो ब्लड सर्कुलेशन है वही रुक जाए और गैंग्रीन डेवलप हो जाए।
अब देखिए हम क्या कर रहे हैं, इसमें हल्के हाथों से बहुत ही सॉफ्ट हैंडेडली, जैसे हमने लेब्राडोर में बताया था आपको ear taping, वैसे ही हम इसमें कर रहे हैं। बहुत ही हल्के हाथों से, आपको ज़्यादा जोर नहीं देना है। ये देखिए हल्के हाथों से हम कर रहे हैं और इसको लगाने के बाद आपको चेक कर लेना है कि आपने ब्लड सर्कुलेशन को तो प्रभावित नहीं किया है। उसमें ब्लड सर्कुलेशन होना चाहिए, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ढीला भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो निकल जाएगा। ये आपको करके रखना है। बस टेपिंग हो चुकी है, आपको दो दिन फॉलो करना है इसको और अगले दिन हटा करके नियोमाइसिन का पाउडर डालना है। ये प्रोसेस आपको रिपीट करना पड़ता है, कई बार पंद्रह दिन लग सकते हैं, बीस दिन लग सकते हैं या एक महीना लग सकता है। दो दिन टेपिंग रखनी है, एक दिन छोड़नी है और जिस दिन छोड़ना है आपको नियोमाइसिन पाउडर रखना है। दोस्तों ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करना ना भूलें। Thank you very much.